अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, रेगुलर एक्सप्रेशन की और एग्जांपल्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Example 27, language which contains odd number of A's and B's। जनाब इससे पहले हम लोगों ने इवन नंबर ऑफ एज और इवन नंबर ऑफ बीज को देखा था। अब हमारा जो फोकस्ड है वो हमारे पास है odd number of A's and odd number of B's। इसका जो मेन थीम है इस रेगुलर एक्सप्रेशन का, उसके लिए हम जो है वाइट बोर्ड पे चलते हैं। हमें इससे पहले तक जो था वो even A's and even B's के बारे में था। अब हमारे पास इसकी बजाय ऑड एज और ऑड बीज के बारे में है रेगुलर एक्सप्रेशन। तो जनाब इसमें थीम ये है कि जब इवन था तब तो कोई मसला नहीं था, तब हमने बना ली एक्सप्रेशन। अब जो ऑड होगा, जब ऑड नंबर ऑफ एज और ऑड नंबर ऑफ बीज होंगे तो इसमें जरूर हमारे पास कहीं ना कहीं ए से बी या बी ए कोई एक सब स्ट्रिंग पाई जाएगी, ए बी की या बी ए की। तो हम कह देते हैं कि इवन एक्सप्रेशन जिसमें even number of A's even number of B's हो, फिर A B plus B A हो, और फिर अगेन इवन का एक्सप्रेशन, इसके ऊपर भी स्टार और इसके ऊपर भी स्टार, क्योंकि ये दरमियान वाला पोर्शन इटसेल्फ जो है ये odd number of A's and odd number of B's है। तो इसमें आपके पास even number of A's, even plus odd, even plus odd, odd ही रहेगा, और even plus even plus odd तब भी ऑड रहेगा। तो ये है इसका मेन क्रंच। अब आए इसको जाके दोबारा नोट्स पे देखते हैं, हैंडआउट्स पे, कि वाकई ये कैसे है।
अब यहाँ पे देखें double A plus double B plus A B plus B A into double A plus double B whole का star A B plus B A और ये आपके पास ब्रैकेट जो यहाँ से स्टार्ट हुई थी, वो यहाँ पे एंड होके इसके होल के ऊपर स्टार है। ये जो ग्रीन वाला पोर्शन पहले वाला है, ये एक्चुअली आपके पास और even number of A's and even number of B's के लिए। दरमियान में मैंने A B plus B A का पैच दिया है to make number of A's and number of B's odd और उसके बाद दोबारा इवन का पैच दे दिया है। तो दरमियान में हमें कहीं ना कहीं पे या ए बी या बी ए की टर्निंग लाजमी मिलेगी। नेक्स्ट में आपके पास है the language has length four and start and end with different letter अब लेंथ को जब फिक्स कर दिया जाता है तो इसमें याद रखें कि कभी भी स्टार वगैरह यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हमने फिक्स लेंथ अप्रोच करनी होती है। अब लेंथ फोर इसने फिक्स की है तो इसका मतलब है स्टार्ट और एंड आपने अगर डिफरेंट लेटर पे करना है तो अगर ए से स्टार्ट करेंगे तो बी पे एंड करेंगे और दरमियान में आपके पास जो है ए प्लस बी और ए प्लस बी तो फ़र्स्ट लेंथ ये ए जनरेट कर रहा है ए प्लस बी और ए प्लस बी ये दो लेंथ जनरेट कर रहे हैं, तीन लेंथ हो गई और फोर्थ प्लेस पे आपके पास ये बी आएगा। और अगर इसी तरह ये बी है तो एंड पे आपके पास ए आएगा और दरमियान में टू लेंथ का कोई सा भी वर्ड जो है वो अटैच हो जाएगा। अब इस एग्जांपल में देखें the language which has exactly one B and must have length greater than three length भी ग्रेटर देन थ्री होनी चाहिए और एग्जैक्टली आपके पास एक बी होना चाहिए। और जितनी भी ये लैंग्वेजेस हैं डिफाइंड ओवर ए बी है। तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि लेंथ ग्रेटर देन थ्री है तो इसका मतलब ये है कि आपके पास ये B double A A plus length greater than three है तो इसका मतलब ये तीन ए लाजमी आएँगे और ए के ऊपर प्लस है तो तीन से ज़्यादा भी दफ़ा ये आपके पास ए आपके पास आ सकता है। एक दफ़ा तो ये अकर हुआ लास्ट वाला, उससे ज़्यादा भी अकर हो सकता है। तो ये B double A A plus यानी कि बी स्टार्ट में हो या बी सेकंड प्लेस पे हो सम एज के बाद एंड में आपके पास जो है आपके पास आ रहा बी सेकंड प्लेस पे बन रहा है बी थर्ड प्लेस पे बन रहा है तो आ, या फिर आपके पास बी आखिर में बन रहा है fourth and so on fourth place या फिर इससे आगे। ये यहाँ पे छोटी सी मिसप्रिंटिंग है, इसको सही कर लेते हैं।
अब ज़रा देख लें ये, अगर आपके पास बी फ़र्स्ट प्लेस पे है तो ये है आपके पास first place, second place, third place, fourth and onward places के लिए, क्योंकि लेंथ आपके पास आ, जो है ग्रेटर देन थ्री होनी चाहिए, तो थ्री से आपके पास मिनिमम फोर लेंथ हो चुकी है, minimum four, greater than three minimum four ही बनती है। तो बी सेकंड प्लेस पे भी हो सकता था, बी थर्ड प्लेस पे भी हो सकता था, बी फोर्थ प्लेस पे भी हो सकता था, और फोर्थ से आगे बी हो सकता था। तो ये फोर और फोर से आगे के लिए ये सपोर्ट है। अगर बी इससे पहले है तो आपके पास ये, ये और ये इसको सपोर्ट करते हैं। तो फोर्थ प्लेस पे हो बी और उसके बाद अगर आपके पास आता आता है कहीं पे भी, और आखिर में मैंने ए स्टार लगाया है कि अगर उस बी के बाद भी कोई ए आते हैं तो बेशक आया करें। यहाँ पे आखिर में ए प्लस, ए प्लस और ए प्लस जो है मीन जितने मर्जी ए और अगर आए तो आया करें। अब सिर्फ बी की प्लेस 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 के ऊपर जो है आपके पास ये एक्सप्रेशंस जो है डिफरेंट किस्म के बन रहे हैं। एग्जैक्टली वन आपके पास बी चाहिए था जो कि अब बन रहा है। अब नेक्स्ट एग्जांपल में देखें, the language of all strings which has at least one A and one double B. एक ए और एक डबल बी लाजमी होना चाहिए। तो ये आपके पास इधर मैंने ए पहले रखा है और डबल बी बाद में रखा है, और इधर मैंने डबल बी पहले रखा है और ए बाद में रखा है, और बाकी इससे पीछे जो है ए प्लस बी होल का star, A plus B whole का स्टार मींस ए और बी का कोई सा भी कॉम्बिनेशन हो, उसके बाद एक ए जिसको हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इसको वैसे आप ज़्यादा जो एलेबोरेट अगर करना चाहें तो ये एक और तरीके से भी बन सकता था। मींस कि एक ए और वन डबल बी चाहिए, तो इधर मैं सिर्फ बी स्टार लगा देता तो वो भी ठीक था। तो बी स्टार जैसी पहला ए आता उसके बाद अगर और ए आते तो ए प्लस बी होल का स्टार यहाँ पे अकोमोडेट इसको कर लेता। पहला ए जो अकर होता वो ये वाला कंसिडर हो जाता, तो यहाँ पे बी स्टार भी काफी था। सेम लाइक यहाँ पे आपके पास अगर देखें तो ए स्टार काफी था, तो बल्कि ए ए प्लस बी होल का स्टार यहाँ पे ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपके पास अगर करें तो बी स्टार काफी था। और यहाँ पे हम जो है आ, क्योंकि सिंगल बी भी अकर हो सकता है इसलिए A plus B whole star सही है यहाँ पे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी किसी भी मुश्किल की सूरत में बिला झिझक आप लोग मुझे मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।